तो बहुत बहुत स्वागत है जोरदार तरीके से मेरे देश में जितने भी Indian Air Force लवर हैं। बिल्कुल आज मैं AFCAT की बात करने वाला हूं, air force common admission test की। इस देश में अवेयरनेस की बहुत कमी है। मुझे दुख होता है कि साढ़े तीन सौ के आसपास वैकेंसी हर छः छः महीने पे क्रमवार तरीके से Indian Air Force आपको देती है कमीशन कैटेगरी में, ग्रेजुएट स्टैंडर्ड में। हाँ, बेसिक डिमांड के तौर पे सिक्सटी परसेंट आपका ग्रेजुएशन में होना ज़रूरी है। अगर सिक्सटी परसेंट आपका ग्रेजुएशन में है तो मुझे नहीं लगता कि इससे बेहतर अपॉर्चुनिटी Indian Air Force का हिस्सा बनने का कुछ और हो सकती है। और मुझे लगता है कि बढ़ चढ़ के देश के युवाओं में इस चीज़ की जागृति आनी चाहिए। जितने भी ग्रेजुएट हमारे कैंडिडेट्स हैं उनमें जागृति आनी चाहिए और बढ़ चढ़ के आप फॉर्म भरने चाहिए और आने वाले फैब एग्जाम में कमाल करना चाहिए। अगर आज से भी मैं मंथ जोड़ना शुरू करूँ टेक्निकली आपके सामने तो एग्जैक्टली चार से पाँच महीने के टाइम है आपके पास और ये पाँच छः महीने का फोकस आपकी सफलता को शत प्रतिशत सुनिश्चित कर सकता है। जहां फैब में आप AFCAT दे रहे होंगे तो मार्च में आईसीजी एग्जाम दे रहे होंगे और अप्रैल में आप सीडीएस एग्जाम दे रहे होंगे। तो मतलब बैक टू बैक यार ग्रेजुएशन कैटेगरी के एग्जाम है जो आपको सच्ची सफलता की ओर लेके जाते हैं। तो आखिर आप में अवेयरनेस क्यों नहीं है? और मुझे लगता है कि ये वीडियोज़ देश में ज़्यादा से ज़्यादा ग्रेजुएट एस्पिरेंट तक जाने चाहिए, so they can understand exactly what is all about AFCAT। आखिर air force common admission test entry है क्या, और air force common admission test के अंदर ब्रांचेज जो बटी हुई हैं, चाहे वो फ्लाइंग कोर हो, टेक्निकल कोर हो, या जैसे कि आज स्पेशली या एजुकेशनल कोर हो, एजुकेशन कोर के बाद एडमिनिस्ट्रेटिव कोर के बाद एक और इंटरेस्टिंग ब्रांच की जो अक्सर बातचीत इस समय हो रही है, that is all about Indian Air Force Weapon System Branch. आज इसके विषय में हम डिटेल में बात करेंगे। आखिर इस ब्रांच को क्यों इंट्रोड्यूस किया गया, इसके पर्पज क्या है, उद्देश्य क्या है, क्या इसकी एंट्री कुछ स्पेसिफिक क्वालिफिकेशन और परसेंटेज पे बेस्ड है। बहुत सारे सवाल हैं जो अक्सर मेरे सामने आते हैं और चुनने से पहले बच्चों में बड़े सारे डाउट भी रहते हैं और एग्जैक्टली इन्हीं सारे डाउट्स को खत्म करने के लिए मैं आपके सामने आज हाजिर हूँ। तो चलिए तेजी के साथ शुरू करते हैं Indian Air Force के Weapon System Branch के बारे में। What is the Weapon System Branch? सबसे पहला प्रश्न तो बच्चों का यही रहता है। The Weapon System Branch in the Indian Air Force is newly created operational branch responsible for the managing operation and controlling all weapon system across various platforms including fighter aircraft, helicopters and transport fleets. Its primary focus is ensuring that the weapons are effectively deployed and used to their full potential, integration, advanced technology and tactics in air warfare. मुझे लगता है इस ब्रांच की हमेशा से ज़रूरत रही Indian Air Force में, क्योंकि अगर हम ज़मीनी तौर पे फौज में देखते हैं वेपन की यूटिलाइजेशंस को लेके तो चीज़ें काफ़ी मैनुअल हैं, क्योंकि ह्यूमन कंट्रोल्ड हैं कई सारी चीज़ें। बट जब हम एयरक्राफ्ट में वेपन सिस्टम मैनेजमेंट को ध्यान से देखते हैं तो ये बहुत टेक्नोलॉजी बेस्ड है, ये ह्यूमन कंट्रोल्ड नहीं है, ये मशीनरी कंट्रोल ज़्यादातर है। और ज़रूरत है कि इसके परफेक्शन को ध्यान देने की ज़रूरत है। इसके जो डिप्लॉयमेंट हुए हैं वो up to the mark level पे है नहीं, उन पैरामीटर्स पे हैं कि नहीं है, इस विषय में जानकारी होना बहुत ज़रूरी है। तो मुझे लगता है कि एक सेंट्रलाइज जो है managing and operation and controlling की ज़रूरत थी पूरे वेपन सिस्टम को मेंटेन करने के लिए, चाहे वो हमारी फाइटर एयरक्राफ्ट हो, हेलीकॉप्टर्स हों या फिर ट्रांसपोर्ट फ्लीट्स हों, वहाँ के लिए बड़ा ज़रूरी ब्रांच था जिसका बेसिकली यहाँ पे इन्वॉल्वमेंट लाएगा। और ये ऑपरेशनल ब्रांच की तरह इंट्रोड्यूस की गई है, operation branch weapon system management के लिए।
Need of Weapon System Branch तो मैंने समझाया, बट कुछ समझने की बात है। जैसे मैंने कहा कि specialised expertise, With the advancement of technology and the increasing complexity of modern weapon system, there is a growing need for the officers specialized in the managing these system. क्योंकि बहुत ज़रूरी है कि एयरक्राफ्ट तो मेंटेनेंस था ही, बट मुझे लगता है वेपन सिस्टम मैनेजमेंट भी एक तरह का बड़ा टेक्निकल सेगमेंट है और ऑफिसर्स को वेल ट्रेंड होना और स्पेसिफिक होना बड़ा ज़रूरी था। तो उसके हिसाब से मैं कहूँगा कि स्पेशलाइज्ड एक्सपर्टीज़ के पॉइंट ऑफ व्यू इसको इंट्रोड्यूस किया गया। The Weapon System Branch fills this gap by the training officer to handle जो है sophisticated weaponry, enhance combat capabilities. बिल्कुल सच बात है कि इस चीज़ के आने से जो हमारी कॉम्बैट कैपेबिलिटीज़ हैं एयरक्राफ्ट की, हेलीकॉप्टर्स की, ये बढ़ेंगी और एग्जैक्टली जो पायलट्स के अंदर या फाइटर्स के अंदर एक तरीके का कॉन्फिडेंस बूस्ट होगा कि कितने लेटेस्ट टेक्नोलॉजी के साथ, कितने, आ, कहते हैं ना सही डिप्लॉयमेंट के साथ वो प्रोसेस कर रहे हैं और वो आत्मविश्वास कहीं ना कहीं एक बेहतर रिजल्ट्स लाने की कोशिश करेगा। तो मुझे लगता है कि, आ, इससे इन्हांसमेंट तो होगा कॉम्बैट कैपेबिलिटीज़ का। जैसे कि the branch enhance the Indian Air Force overall combat effectiveness by ensuring that weapon are deployed efficiently and effectively. This maximize the operational output of mission whether during war or peacekeeping efforts. तो क्योंकि दोनों ही पॉइंट ऑफ व्यू से ज़रूरी है तो ज़रूरी है। मॉडर्न वारफेयर जो है रिक्वायरमेंट्स, बिल्कुल सही बात है। आज के टाइम में जिस तरह से मॉडर्नाइजेशन हो रहा है तो फौज के अंदर भी मॉडर्नाइजेशन का होना बहुत ज़रूरी है और उनमें वेपन सिस्टम का मॉडर्नाइज होना बहुत ज़रूरी है वारफेयर रिक्वायरमेंट के दौरान। जैसे कि as warfare becomes more technology driven, जैसे आपको पता है कि आज के टाइम में आप देख रहे हैं कि हर तरह के जो वॉर हो रहे हैं उनमें टेक्नोलॉजी का बढ़ चढ़ के इस्तेमाल किया जा रहा है और ये उसका हिस्सा है। There is a, a need for the dedicated personnel to operate the advanced system, including drones, uh, guided missiles and electronic warfare system. This branch ensures the Indian Air Force remain capable of conducting modern air operations. Or finally, efficient use of resources by using the specialized personnel operate of weapons, the Indian Air Force can optimize its resources, reducing waste and ensuring the weapons are used with the precision. तो एग्जैक्टली यही सच है और मुझे लगता है कि ये एक माध्यम था अपने रिसोर्सेज को बेहतर और एफिशिएंट तरीके से इस्तेमाल करने का, और शायद यही कारण है कि वेपन सिस्टम टेक्नोलॉजी को इंट्रोड्यूस किया गया। Who is W S O weapon system officer, ये बड़ा अहम चीज़ है। और द डब्ल्यू एस ओ मतलब जो वेपन सिस्टम ऑफिसर्स हैं are specialised officers who fly in the multi role fighter aircraft, rear cockpit and control the sensors and armaments that the aircraft will use to fire at hostile target. तो एग्जैक्टली डब्ल्यू एस ओ जो हमारे हैं, वेपन सिस्टम ऑफिसर्स, वो इस बेसिकली इन चीज़ों में स्पेशलाइज्ड होते हैं और इसी तरह से इनको इंट्रोड्यूस किया गया। How to join weapon system officer, obviously आपको इस ब्रांच को ज्वाइन करना है तो प्रोसेस क्या है, तो भाई सिंपल है, नोटिफिकेशन आ जा रही है दिसंबर में, फटाफट फॉर्म फिलिंग होगी और फाइव में एग्जाम होगा। और जब आप फॉर्म प्रेफरेंस रखेंगे तो फाइनली सिंपली ग्राउंड ड्यूटी पे जाके आप क्लिक कर देना है और अच्छे स्कोर आपके हैं तो ऑब्वियसली आप वेपन सिस्टम ऑफिसर के तौर पे इंट्रोड्यूस किए जाएंगे Indian Air Force के अंतर्गत। ग्राउंड ड्यूटी नॉन टेक्निकल जैसे weapon system branch, candidate should pass twelfth with physics and math fifty percent जरूरी है और ग्रेजुएशन में भी सिक्सटी परसेंट जरूरी है। उम्र बीस से छब्बीस साल है, मोटा मोटा दो जनवरी दो हज़ार से एक जनवरी दो हज़ार छः, जो भी फॉर्म दिसंबर में आने वाला है। और एग्जैक्टली मैं यही कहना चाहता हूँ कि फॉर्म तो हर बार आएंगे जाएंगे, बट अगर आपका सपना है Indian Air Force का हिस्सा बनने का, आपका सपना है एफकैट के थ्रू वेपन सिस्टम ऑफिसर बनने का और ये ब्रांच ज्वाइन करने का, Indian Air Force को ज्वाइन करने का, तो बिल्कुल मैं गर्व से कहता हूँ कि आप सब ज्वाइन करिए Major Kalshi Classes, क्योंकि ग्रेजुएशन लेवल पे जितनी अपॉर्चुनिटीज़ हैं उनकी एक बेहतर गाइडेंस, डेडिकेट गाइडेंस जो टीम चाहिए आपको बेहतरीन टीचर्स रिटर्न के लिए, मैथ हो, इंग्लिश हो, जीएस पार्ट हो, history, polity, geography, economics, current affair, general science, हर चीज़ की आपको एक्सपर्टीज़ मिलेंगे। वन टू वन फोकस है, डाउट काउंटर फैसिलिटीज़ है, बेहतरीन मटेरियल है, बेहतरीन टेस्टिंग सिस्टम है और one of the best team of officers की है Indian Air Force और इंडियन आर्मी की, जो एग्जैक्टली आपको गाइड करेंगे, मेंटेन करेंगे उस लेवल पे जिससे आप रिटर्न से लेके एसएसबी से लेके फाइनल रिकमेंडेशन तक जा सकें। और मुझे नहीं लगता कि ग्रेजुएशन में इससे बेहतर अपॉर्चुनिटी और कुछ है भी इस देश के अंदर। तो फिर इंतजार काहे कर रहे हैं, उठाइए फ़ोन, करिए call nine six nine six double three double zero double three पर और जुड़िए MKC के साथ। ज़बरदस्त ऑफर भी इस समय चल रहा है, तो बिना देरी किए। और मैं चाहूँगा जितने भी मेरे ग्रेजुएट बच्चे हों हाजिरी जरूर लगाएं और कमेंट सेक्शन में बताएं कि आखिर वो क्या ब्रांच चुनना चाहते हैं और ग्रेजुएशन लेवल की जितनी भी फौज की एंट्री है किस एंट्री के माध्यम से इंडियन आर्म फोर्सेस का आप हिस्सा बनना चाहते हैं। बाकी लगातार इन वीडियोस के माध्यम से मैं गाइड तो कर ही रहा हूँ और ग्रेजुएशन के बच्चों को मेरा धर्म है अब जगा देना कि आपके पास भी अपॉर्चुनिटीज़ अपार हैं। उठिए, जागिए और MKC के साथ लगिए श्योर शॉट सफलता के लिए। Thank you so much, wish you good luck. जय हिंद, जय भारत।